कि यह लो स्रेंट्स गुड इवनिंग वेलकम टू काताने गडमी बहुत-बहुत सौगत है काताने गडमी के लाइव सेशन में चलिए क्लास 12 आइमीन क्लास 11 की आज क्लास 12 की क्लास तो हो चुकी है और आज का लाइव सेशन बहुत ही खास है क्योंकि आज हम अपने चैप्ट 12 के लिए फिजिस केमस्ट्री मैस और बाइलोजी स्ट्रेंट्स आप सभी स्ट्रेंट्स इस लाइव क्लास को इंज्वाई कर सकते हैं डाउट डिस्केशन होगा कोश्चन बैंक टेस्ट पेपर और रिकॉर्ड लेक्शर भी आपको प्रोवाइड किये जाएंगे क्लियर ए हमारे यूटिब चैनल है इस पर होंगी और इस चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को यानि गंटा को दबा दिए ताकि आपको 10 और 11 के सारे लाइव यूडियो लेक्शर मिल सके हैं तो जो भी आपके रिस्पेक्टिव क्लासों से जोड़ा होगा जो लेक्शर ह जिसमें क्यानचैने का चैनल की सब्सक्राइब कर जाएं कर रहे है यह इस फिर आप सभी को मिल सके इसके लिए सभी लोग लगाता जोड़ जाई हैं और देखिए बहुत सारे स्कूल अलग-अलग डिस्टिक्स के यहां तो अभी बहुत ही कम है बहुत लंबी लिस्त हैं जो इस एजुकेशन अवेडिनेस प्रोग्राम में हम सभी को हेल्प कर रहे हैं गाजीपूर में यह भी काफी सपोर्ट करने हैं हमारे इस एजुकेशन अवेडिनेस प्रोग्राम से काफी अट्रैक्ट हैं गौरी शंकर पुब्लिक स्कूल है गाजीपूर का यह भी काफी ज्यादा जो है हेल्फ सपोर्ट इन देचर के हैं और सभी स्कूल जो हैं वह अपने इस एजुकेशन अवेडिन्स प्रोग्राम में और सपोर्ट भी किया है इस चले आज हम अपने चैप्टर फूर यानि की एनिमल किंग्डम के थर्ड लेक्चर को आगे काउंटिनू करते हैं लेक्चर थ्री एनिमल किंग्डम क्लियर है ठीक चले बहुत सारे प्यार जो रही हो रही है तो थोड़ा सा सीजन या वेदर चेंज होने की वज़े से आपको प्रिकोशन सब्सक्राइब को नहीं मिलेगी शायद मैं कोशिच करूंगा कि सब कुछ प्रॉपर हो ठीक है ना चलिए हम दो आगे क्लास और प्रोसीड करते हैं संघ viu नंज्बर सिस्टमन गोगार से बहुत और आगे चलके जो यह नर् mathematically होते हैं यह आपस में merge up हो जाते हैं और coordinate करके nervous system बन जाते हैं या किसी तरह कि जो भी आपकी बहुत सरी activities है body की अलग-अलग activities को यह control करने में coordinate करने में help करते हैं important है अब depend करता है nervous system किस level of organization का है यानि कि अगर lower लोवर फाइलम्स में है तो गेंग्लियान लेवल तक होगा और हायर फाइलम्स में है तो और अपर लेवल तक develop होगा well organized nervous system होगा है ना सो अब हम डिसकुस होड़ते हैं endocrine system endocrine system चलिए endocrine system की बारे में अगर हम देखें तो endocrine system में हमने discuss किया endocrine glands के बारे में इन्हें हम ductless glands भी बहुते हैं यह बात हमने आपको बता दी थी हमारी body में अलग-अलग functions को perform करने के लिए बहुत सारे enzymes और hormones responsible होते हैं enzymes आपकी exocrine ducts I mean gland से निकलते हैं जो आपकी duct वाली glands होते हैं जबकि जो हमारे hormones होते हैं यह endocrine glands से निकलते हैं आपकी ऐसी gland जो ductless होती है ऐसी gland को क्या बोलते हैं endocrine glands बोलते हैं these secret hormones यह hormone secret करती है endocrine glands occurring all vertebrates and in some invertebrates तो यह invertebrates में भी होती है और vertebrates में भी पाई जाती हैं नौ सेंसरी system की बात करते हैं sensory system की बात करते हैं यह sensory system क्या है this system consists of specialized cells यह sensory system होता है यह specialized cells से मिलके बना हुआ होता है tissues और organs से मिलके बना हुआ हो ठीक है न विच कैन पिक अप आ इस्टिमुलस यह एक stimulus को पिक अप कर सकता है and transmit the same to the nervous system और nervous system को transmit भी कर सकता है तो sensory system जो है वो sense organs से मिलके बना होता है अलग-अलग sense organ अलग-अलग system like को लेके उसको sensation को लेके nervous system तक पहुंचाते हैं और उसके बाद जो response आता है वो show करते है तो sensory organ अगर आपने human body की बात करें आप बच्पन से पढ़ते चले आ रहे हैं five sensory organs और आइस इयर नोज इसकिन और टंग यह five sensory organ आपने भी पढ़ने हो है ना इसमें specialized cells यह tissues यह organs आ सकते हैं जो stimulus को लेंगे और वो nervous system के बाद कर दिये जाएगा उसके बाद जो हमारे sensory system होगा उसमें बताएगा कौन कौन से different structures हो सकते हैं तो अलग-अलग organism में डिपेंड करता है कि वह अलग-अलग animals में अलग-अलग तरह के sensory systems होते हैं जैसे कि एक्जांपल के लिए हम बात करें तो for example जैसे हमारे insects होते हैं जिसे लिखा हुआ है एंटीनल है ना यह एंटीनल जो होते हैं यह आपके टेक्टाइल कर सकते हैं और smell करने में में help करते हैं और tentacles भी टेक्टाइल होते हैं इसकीन भी अधेक्टाइल होती ही टेच करने पर पता चल जाता है और statosist तो balancing organ होता है बहुत ही famous है statosist balancing help करता है तो बहुत important है statosist balancing organ के रूप में famous है question पूछ आते है एक्जांपस में एर काम होता है hearing और balancing में करता है तो हीरिंग एंड बैलेंसिंग में कैसे करेगा याद करिए जब आप बस में चल लाई होते हैं सो रहे होते हैं तो यह सब कुछ में यह का रूल होता है जब हम आपको सिंसरी ऑर्गन पढ़ाएंगे तब इसके बारे में पताएं है आयरी हमारे किसी-किसी आखजम मेंन ही भी वोता है लोगर लेवल वैसे भी नहीं होता है है पिशित बड्स के का सब्सक्क्रिछ होती है तेस्ट भी होते बात हैं फिशेस वगरा में लेक्टर लाइंग जाती है जो काफी सेंसरी नेचर की होती है ना वाटर से जो वाटर का टमपरेचर है और जो इसमें वहादर को है द्राइकशन या फ्लो भो सारी सिझे पैचानने में हेल्प करती है नेक्ट है हमारा इस्केलेटर सिस्टम बहुत ही इंपोर्टेंट है इस्केलेटर सिस्टम यह जो हमारा इस्केलेटर सिस्टम है इसमें हम डिस्कॉस करेंगे कि जो और अलग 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 लेवल ऑफ और्गनाजिशन वाले उनका जो इसकेलेटर है वो कैसा बना होता है और कि की बात ही नहीं करेंगे और हाइर और की बात करेंगे तो बॉंस काटिलेज टेंडेंस लिगामेट्री सब आते हैं तो इसके लिए इंटर्नल और एक्स्टरनल फ्रेमवर्क डैट प्रोवाइट सपोर्ट एंड शेप टूदा बॉड़ी तो जो हमारा स्केल्टर सिस्टम है य स्केल्टर सिस्टम वेगाइख डिल्कु टोशी बात है हमारी बॉड़ी में स्केल्टर सिस्टम ही एसा है जो बॉड़ी को शेप रिल्हें Olie है वाइसे इन्टर होन में हखरें होती ही नहीं घूप से बात ओक बहु alarm को वाल त्ट भींपलेंगों यूदी हें Gख mm संहरे चेल्ब का ही होसू जylg गालीक चाइडश टम काुछ हुत्थ üक इस तरह का उनले चेक्थ वोडी के बाहर करेंगे तो हमारा इसकलमर करेंगे हर्ड सप्पॉर्टिंग एन प्रोटेक्टिव फ्रेमवर्क के ये कि नेल इसकि sulphur हौंस हैं हूफ्स हैं इनमस में जो आपके शींगें होती हैं हौंस जो खुर होते हैं हूफ्स वगएरा उसकी बात हो रही है तो इस हार्ड सपोर्टिंग एंड़ प्रोडेक्टिव फेमवर्क प्रेजेंट अन दा एक्स्टीर ऑफ दा बॉड़ी और इसे मेड़ amun living matter एक्स्टरनल गशेश और मोलस्क कुटिकल एपधिर ऑफ और एग्से के मेप्स सब्स्कीर यहाँ जो आफकी होट सीगें फेधरिय उसले Maisak लड़कियां तो बहुत ही बड़े बड़े नियस्तिया करना उनको की बात कर रहे हैं है ना खुर्जों होते हैं जिसके तो गोड़ा टिकली टिकली चलता है दोड़ता है अब बात करेंगे हम एंडोस्केलेटन की बात ना gün crying and those लेटर का दो इंटर्नल्स स के सपोर्टीव व्रेमवर्क जो हमारे वाइटल और रॉड़ान को अगाएं के अनुकशंट कर रहा है तो प्रडुक्षन डेता है सपोर्ट जैता सोच अगर बहुंस नहीं होती तो हम लोग विवगल कपड़ें तरह फोल हो जाते चल नहीं पाते हैं यह बहुंस नहीं होती इसी तरह ही यह कापी है लेकरता है अधस्केलेटेन तीके न आई यह समझे एक पर रीड कर लीजे अलग में अलग अलग और चीजों के बनावा एक नहीं कि अ कि कि झाल झाल आप सभी ने इसको रीट कर लिया होगा ठीक है ना तो शिखा बोलने यह सर क्लियर है वेरी गुट शिखा प्रण में आ रहा है आज थोड़ी सी वीक्नेस यहत अभी खराब होने की वजय से हम आराम आराम से चल ले हैं चीजों को बहुत ही आराम से डिसकस करना है कोई भी जल जलवाजी नहीं करेंगे ठीक है ना चीजों को बहुत आराम से समझेंगे तो आराम से तो वैसे भी समझते थे आज को ज्यादा यह आराम से चल ले हैं जल्दी तो पहले भी नहीं रहती थी ठीक है ना सो यह टॉकिंग अबाउट दा एंडोस्केलेटन तो होता है इंटीर आप दब्र द लॉर अने इंडोस्केलो तॉर सॉपांजдеर स्वाट कारेंगे तो यह बना होता है कैल्केरियस और सिलीशी 1710 कहहीं रसे स्च अफिक्मृट इस होते हैं जो कि अ MARK टेफ़े इनवे की बात हो दिए पश्यों को ना की बात करें अगर jsा में जानते हैं संने हम लोग तो इसमें बहुर्ट वो ती होसकता अब कॉमन सी बात है इन वर्टिब्रेट्स में तो एंडोस्केलटन नहीं मिले हाँ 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 है यह वह अगर इसकेल्टर सिस्टम प्रवाइड करा तो बात अलग जो की बोंस और काटिले से बना वाँ होता है बोंस बोंस यह अवर तो हैं कर लेते हैं जेके उसकेड़ सपोर्ट करता है तरहां से मूवमेट के लिए नर्वर सिस्टम से मसंने और बोगा सच्छे से लेकिन बोन सपोर्ट कर रही है इसकर हम हम सपोर्ट कर रहा है मैं यह बताना चाहता हूं छले आप बात करते हैं knowledge पर सोिस्प्ष कि वैक फेक्ट कुछ बाते हैं जो आपको याद कर लिए इस knowledge एक हैं यह एक गर्डेन है आप सभी स्टृइटस के लिए कि आप सभी को फ्री ओफ स्व स्ट चीजे दी जा रहे हैं तो इसमें दो तरह की चाहरा है जो ज्यादा ज्यदा लिए पेनिफ्जिते व઩iveness आप क्लासेस में आईए क्लासेस में को पूछिए और अपने डाउट को डिसकस करिए आपको दरूरू कुछ सिखने को मिलेगा वही चीज आप कहीं और दुसरी जगे पर पेमेंट दे की भी कर सकते हैं नो डाउट कोई बुराई नहीं है आप जाके पर सकते हैं अभी फिलाल एस पर गवर्मेंट और अभी क्लासेस कहीं पर भी ऑन या ओपन नहीं हुए हैं तो मुझे रगता है कि पढ़ने का सबसे अच्छा तरीका या पढ़ने वाले बच्चों के लिए सबसे अच्छा मीडि सबसे बच्चेशनल टीचर वह इंग्लिस प्टीश आपको पूरा समझाएंगे हर एक चीज़ को समझाने कोशिश करेंगे और आएंगे अपने वे में पढ़ाईंगे और चले जाएंगे बट देर इस नो इंट्रेक्शन बट्वीन और इस स्पिसिफिक इंट्रेट्शन इस तरह से मैं आप से पूछता हूं क्लियर है आप लोग रिप्लाई करते हैं आप को समझाता हूं हर एक बच्चे पर जान जिया जाता है तो इस से यादा परसनल एटेंशन का मिल सकता है और सबसे बड़ी बात इस प्रोफेशनल टीचर जो मैं सिर्फ यह नहीं कि मैं आपको इंग्लिश में आऊं और बहुत ही अच्छी तरह से प्यूर इंग्लिश में पड़ा कि पूरा चला जाए मैं उस लेंग्विज का यूज करता हूं जिसमें आपको उच्छे समझ गया है अगर आपको इंग् मिक्स लेंग्विज दा बेस ठीक ना तो भाई थोड़ा सद्यान दीजिए चीजों को समझने में आप ज्यादा ज्यादा बेनिफीट उठा सकें चलिए अब आते नौ इस पॉइंट्स को यह आप देख लिए याद कर लिए याद करने लिए पॉइंट से फैक्ट्स है यह झाल चलिए तो नौल इसके पॉइंट्स को डिसकस करते हैं ठीक ना फस्ट आफ आफ आल लेट्स टॉक अबॉट्स पॉइंट क्या बोलना है देखिए पहले देखते हैं नर्वस सिस्टम वास फॉस्ट इवल्ड इन निडियरियंस जो फाइलम निडियरिया है उसमें सबसे पह निडियरिया का एक नाम और होता है इसको भूलते हैं तो पॉरी फे र उसके बाद फिलिंड्रेटर आ तो पॉरी फेरा नर्वस सिस्टम नहीं होता है आपने नर्वस सिस्टम इनिशेट हो हों आदा डेवलेप होनँ नेक्स पॉइंट है एक्सकेरिस एंड अर्थ वाम अमोनिया भी निकाल सकते हैं और यूरिया भी निकाल सकते हैं जियर नैट्रोजनस पेस प्रोडक्ट याद करने वाला पॉइंट है नेक्स है development of living and growing endoskeleton in vertebrates has enabled them to attain large size और आपका living और growing endoskeleton होता है वो उनको large size attain करने में help करता है यह जो हमारा endoskeleton है वो कैसा होता बोलो भाई living है और कैसा growing अडियों साइज बढ़ता है ना तो अभी हम अपना large size अचीब कर पाते हैं गेन कर पाते हैं clear चले next point अब हम sexuality की बात करते हैं या sex की बात करते है animals में जिसे आप आपका voter ID card होता है आदार card होता है उसमें लिखा रहता ना sex की male है की female है है ना sexuality की बात हो रही है वैसे यहां पर हम animals की बात करेंगे कि animals में थोड़ा सा आप जानिए कि कि आप तब कहेंगे unisexual और bisexual हाँ जी हम वहीं डिसकस करने जा रहे हैं तो जनरली जो animals होते हैं उनमें sex organs जो होते हैं वो reproduction करने के लिए होते हैं और sex organs दे वो sexually reproduce करते हैं यह भी कोई कहने की बात नहीं है लेकिन जब दोनों ही तरह के sex organs एक ही body में होते हैं तो यानि same individual में बोथ male और female की sex organs present होंगे तो ऐसे animals काम होते हैं hermaphrodite याद कर लिजे या bisexual या mono-ecious या आपको या आद करने को लिए यह terminology है terms है यह हम तभी उस करेंगे whenever we saw or when we use any bisexual organism that is the organism which have both male and female type of sex organs so it is called hermaphrodite bisexual or mono-ecious example हो जाएगा liver fluke, tapworm, earthworm, leech liver fluke, tapworm, earthworm और leech and the animals with either female or male sex organs और वो animal जिसमें male और female sex organs होंगे is known as unisexual or dioecious वो animal जिसमें male और female sex organs होंगे उन्हें क्या बोलेंगे unisexual या डाशे बोलेंगे example है हमारा frog and lizard birds and dog birds or dog भी होता है so when the male and the female can be distinguished on the basis of external features the condition is called sexual dimorphism हमने बात की sexual dimorphism की sexual dimorphism क्या है sexual dimorphism का मतलब होता है जाया कि बाया जब male और female को sexual या sexuality की बेसिस पर differentiate किया जाया जैसे कि loin and loynes men and women peacock and pehen etc ठीक है ना यह हमारे example तो देखें यह हमारा अर्थवाम में आर्थपार्म एर्थवाहीन इसाथ है एक वाथ है यह आर्थवा में और प्लीजा पाय जाते में और यह आहीं और में पाउला में जाते हैं ये रहे स्थिक टेस्थिकल्स जो कि टेस्थि芯 को यह रही में पाई जाते हैं मतलब यह बाइसेक्चुल है हर्माफोडाइट है और मोनोचिस यहां देखेंगे तो यह हमारे कॉक्रोच है कॉक्रोच का यह लोवर अब्डॉमिनल सेक्शन है यहां पर गौनेडियर लिजन है जहां पर आपको यह समाइनल बैसाइकल्स वास डिफ्रेंस एजैकुलेटरी ड यह प्रेजन्ट तो कॉक्रोच में अलग-अलग बॉडी पे अलग-अलग और सिक्स ऑरगान है यह आपका यूनि सेक्शन हो यह क्या होगा बोलेए यूनि सेक्शन अब बात करते हैं बच्छों रिप्रडक्शन के अगर बात की जाए तो रिप्रोडक्शन पैं बी आईध डिपेंडिंग पॉन्दा इंवॉल्मेंट ऑफ गैमीड्स का इंवॉल्मेंट है तो सेक्ष्वल और नहीं है तो फिर इसेक्ष्वल हो जाए तो सारी बेसिक बाते हम डिस्कॉस करते हैं एक बार आप रीड कर लो एक रीड कर लीड़ें चलिए हुने क्या बात किया रिप्रोडॉक्ष्वन दो तरह का होगा और एसेक्ष्वल और एसेक्ष्वल पहले हम डिस्कॉस करेंगे एसेक्ष्वल एक ऐसा रिप्रोडक्ष्वन जिसमें यूजन नहीं होता, गैप्रोडॉक्ष्वन गैंटीस कर लोगवर एंबस यह पाए जायागा भोलिये, लोगवर एंबस में पाए जायागा तो fission है, budding है, fragmentation है और regeneration है यहमारे common method है Now, let's talk about sexual reproduction So it involves formation and fusion of gametes इसमें formation हो रहा है और fusion हो रहा है gametes का And the male gametes called spums and are motile Male gametes को क्या बोलते है? Spums बोलते है और यह motile होते है And the female gametes called ova are generally non-motile Female gametes होते हैं, यह क्या होते हैं? ova होते हैं और यह कैसे होते हैं, बताइए, non-motile ठीक है ना? अब बात करते हैं, fertilization Fertilization Clear है सारी बात हैं? समझ में आ रही हैं? चलिए Fertilization, अगर कहीं पर किसी भी point पर आपको कोई दिखकर लगती है आप तुरंत message को थूरू, live comment करके आप पूछ सकते हैं मैं आपको उसको shot out कर दूँगा problem को Fertilization Fertilization in animals is of two types पहला है हमारा external fertilization External fertilization में, as the name suggests, body के बाहर होगा तो animals such as many invertebrates, बहु सारे invertebrates, some marine fishes and most amphibians shed both egg and spums into water where the fertilization and development occurs This is called external fertilization एक साथ male और female ने अपने gamit release कर दी है water में, क्योंकि external fertilization में it requires medium इसको medium की requirement होती है यह बहुत इस बाहुत इस बाहुत है Generally water में ही होता है Body के बाहर होना तो हवा में थोली ना हो जाए gamits release कि जाएंगे male female दोना अपने gamit release करेंगे water में और यहां पर यह हो जाएंगे जैसे यहां फीमेस लाइक प्राउग में होता है है ना और साथना फिश है सिर्माँ होता है आए डियाग्राम से इसको समझते है यह देखे यह female fish थी इसने egg ले किये एक रिलीस किये यहां पर बहुत सारे और तुरंत वहां पर male fish आगे उसने स्पंस को रिलीस कर दिया ओवर एक्स यहां पर बहुत सारे स्पंस इसको आएंगे और यहां पर यह स्वर्टिलाइजेशन करने की यहां पर कोशिश करेंगे तो बात यह कि एक्सटरनल फर्टिलाइजेशन अंसेफ माली फर्टिलाइशन अगर हो भी गया तो कोई भी आएगा अदे खाके चला जाएगा जाएगा चला जाएगा एक्सटरनल फर्टिलाइजेशन में सिंक्रोनी चाहिए होती है नहीं की हम तो जा रहे हैं वाटर फाक घूमने हैं और नहीं हम तो जा रहे हैं थोड़ी सी मौझ मस्ती करने नहीं Synchrony means on that time, male has to release its pumps, male को is pump भी release करने होते हैं, clear, तो यह बात है, male को उस टाइम पे is pump भी release करने होते हैं, next point, let's talk about internal fertilization, Internal Fertilization, जब आपको बताया, जब body के अंदर fertilization होगा, तो उसे क्या बोलेंगे, internal fertility, क्या है यह बात, आप समझे आ रही है, जैसे कि आपका जो land animals होते हैं, उनमें yakवानों होता है, internal यह काफी safe होता है कि जो babies होते हैं वो body के अंदर रहते हैं सब्सक्राइब इन्टेडूस वाई इन्टो दा मेल इन्टो दा रिप्रेट्टिव एक्ट टाइम पर जो मेल होता है वह इस फंट को female reproductive tract में inseminate या introduce करा देता है and this is called internal fertilization यानिकि male अपने spumps को gametes को female की body में introduce करा रहा है अब यह डियाग्राम देखें यह testicles males के यह male roaster है यह कपॉलेशन के process में involved है और male cloaca के through gametes को female cloaca तक पहुचा रहा है और यह और यह अंदर यहां पर बहुत सारी ovary है और यह एक्स अंदर यहां present है नीचे हैं तो रोस्टर और हैं के बीच में एक कपॉलेटरी process होगा जिसमें roosters male cloaca के पहुचा देंगे जहां से वह होते हुए आगे चल्गे फटलाइजेशन कराएंगे तो यह बॉड़ी के अंदर फटलाइजेशन हो रहा है तो इस तरह से जब बहार आएगा उससे बेबी प्रोडूस होगा बात ठीक है ना आगे देखिए अब बात करते हैं ove paris एंड बीवी paris के औवी paris औड वीवी paris animals यह यह ओवी पैरेस का मनलब होता है एग लेंग एनिमल्स जो बर्थ देंगे यंग वन्स को जब देंगे जरूरी नहीं है बैटा जिसमें इंटर्णल फर्टिलाजेशन हो वह विवी पैरेस ही हो जैसे आपका बीजो लास्ट ट्राग्रामम था मुर्गी वाला इनि इंटर्णल फर्टिलाजेशन ही हो रहा है बट वह वह वी English रोफेल्श सारे अनिमर से में एक्सटरण heldी आनोल कर्टें ओंड बाउजूद बीए लोके लेक एन्ट एर वेक्ट वहता हुआ इन्टरनल खुरै यंोप सबस्क्राइब कि इन डियर आप favour इंटरनल फेर्लिजिशन गीवर्थ तो यह लिए जी ऑप अगे चलके अग्ले हो सकता आप अग्याझ आज सकता है अग्ले नी परस कंडिशन आ सकती है या फिर सीधे पूरा वार आयेगा बाएगा के बाएग के आदि की वीवी पर इस condition so some animals with the internal fertilization give birth to young ones some mostly they did and such animals are of two types किने ताइप के होते हैं दो तरह के होते हैं यह अनिमल्स भी दो तरह के होते हैं और वह वीविपरस अनिमल्स इस रिंट्स और वह वीविपरस के मिल्लब यह होता है कि यह animals large amount में heavy amount में heavy size के यह heavy yook वाले egg produce करते हैं heavy yook means large amount m 3 stored food that develop in the reproductive tract of the mother without deriving nourishment from it तो वो mother की body में ही रहेंगे उससे nourishment नहीं लेंगे तुकि उललेडियस में योग है बट मदर की बॉड़ी बनेंगे सेफटी पर्पेस के लिए है और बाद में वह बाहर आ जाएंगे अंडे फूट जाएंगे अंदर और बेबी बाहर आ जाएंगे इससे रेटल स्नेक में और शार्क शार्क हो वा वी परस होते ये बात याद कर लिजिए को वा वर वीव परस जहीं है न एंसगों परस महिन कोर्ण ने बोला एश्यों हो बिलकुल सही बताया रोकी को एव जुड़ अब वी परस की बात हुट है वीव परस एनिमय ग्स द लौ जह जो वी ठी झो छहते बंद ले एंपरेव जो होते हैं वह को डेवलप्मेंट के टाइम पे मदर की बॉडि से नरिश्मेंट लेते हैं हम लोगों में हम लोगों के यानि एक बनता है यह बहुत छोटा हूं फीमेल में बनता है और उस एक में इस्टोट फूड भी नहीं होता है तो वह एक जब फटलाइज हो जाता है जाइगोड बनता है एम्रियो बनता है तो जो बेबी डेवलप हो रहा होता है फीटर्स वो मदर की बॉड़ी से नरिश्मेंट लेता है और आगे चलके क्या होगा वो जो होगा जो नरिश्मेंट ले रहा है रहा है ना वह थे कि अहागे जयटव्ज्टYo अडिया क्यों यह की इसे-टोन यह अपने अडर्ट से कर सकते हैं या नहीं भी कर सकते हैं ईर डिस झाइप डिवलपमन्ट इस काल धा डिए डिए डिवलपमेंट जो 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 चिल्ड पी अपने परेंट्स करेंगे ऐसे डिवलपमेंट को बोलते हैं डार्वा और निम्स जैसे बचों बटरफ्लाइ में जब एक्स से उसका बटरफ्लाइ से मैंच नहीं करता है इस उसमें कैसा हूब इंडरेक्ट इंडरेक्ट इन डिप्लफ्लाइम सब्सक्राइब में हम लोगों में सही सब्सक्राइब तब लोगों में योग नहीं होता है हमारे योग नहीं होता है क्या सिंदीबिपेंडेंट लाइफ पार सम्टाइं जो लारवा रहा होता है इसमें इंडिपेंडेंट लाइफ पाई जाती है कुछ समय के लिए एंड लेटर एंडगो इंपोर्टेंट चेंजेस आगे चलके इसमें कुछ इंपोर्टेंट चेंजेस भी आते हैं तो बीकम एंडल्स ताकि यह एडल्स वगयारा बन सकता इस चेंजिस फ्रॉम लार्वी इसे क्या बोलते हैं यह आगे चलके अभी नहीं दिख़ रहा है इसलिए इंड इवल्मेंट और आगे जब यह लार्वा एडल्स में दिखने लगेगा उसके लिए कुछ स्टेजेस से ओके गोजनना पड़ेगा उस सुझ मेटामॉर्फ पॉसमें पुछ मेटामॉर्फ पूसिस के प्रोसेस की कोई लारबा अपने अडील जासद दिखता है उसमें चेंगेश को सबस्क्राइब अब बात करते हैं नॉन को डिटा की बात करते हैं नॉन को डिटा की बात कर लिजे मैं समझाता हूं कि अब बात कर लिए हैं नॉन को डिटा को डिट कर लिए मैं समझाता हूं अब थोड़ा बहुत तो आपने डिट कर लिया हो करती देर में सफिशन टाइम मैं आपको दिया हम बात कर रहे थे नॉन कोरिटा के बारे नॉन कोरिटा जो होते यह वह वाईल हो है जिसमें वह ऐनिमल साहра जिए अम इस आनिम इस वंक्रिंटम इन्क्लूट से बाओट थरटी फाइव फाइला और ओफस्थ थर ती वन आर प्निज वन अर्कांसीड एज मेजर फाइला 31 को I mean 11 को 35 है जिसमें 11 को मेजर फाइला माना गया है जो हमारे से लेवेस में दी है हमें बाकी नहीं पढ़ने इन इनमस को हम दो ग्रूप में डिवाइट कर सकते हूं ना बेसित अप्रिस आफ नोटो कॉल्ड नोटो कॉल्ड है तो आपके कॉड़ेट समय जाएंगे और नही अगर बैकबोन को अगर बैकबोन है तो यह क्या कर लाएंगे बताईए वर्टीब्रेट इन बैकबोन पाई जाएगे और अगर बैकबोन ने नहीं है णिदा इनका बोलेंगे इन वर्टिवेट आपके हैं बहुत इसान सी बात हम लोग कैसा है मताईए हम लोग क्या हूं अच में से यह वर टीवरेट तो नौन कौरेट्स इंक्लूड़ वॉलॉइंग्फाइलॉन सो जिसमें पहला क्या है प्रिप्षिए भी खीजह थिज आप ना सीजिए वाथ को समझ्मानी से यह तो स्निलेंट्स लेकिन एक बात मैं आपताना चाहूँगा की फाइलम पूरी फिर आग ये बात हो रही है आप उसके पहले मैंने आपसे बोला कि ग्यारा फाइलम उनको पढ़ने और बहुत समय से मैं इसी समय के इंद्धार कर रहा हूं और मैंने कुछ स्टार्टिंग चार फाइलम आपको याद कर रहा है थे पी सी सी पी एक ट्रिक बता ट्रिक ट्रिक करते हैं है तो जैसर toutes अमने पालब कोरीफिर स्टार्थ किया और अभी हमें आगे डिस्कुस करना इपको आपको सारे इन बतादेते हैं एकक करके आपको आने के बाद आफिर फर्दर अपना देख सकते हैं जैसे देखें हैं तो आप सारे नोट करिए पहला होता है फाइलम पॉरी फेर अची के ना कि दूसरा होता है हमारा फाइलम सिलेंट्रेटर अची के ना हुआ कि दूसरा होता है फाइलम तीनोफोर जी से स्पेलिंग हो थी वाड़ मैंने या भी मौना दिया चाओथा होता है हमारा फाइलम लैटि अलमन सिल्स अधिए जिए चलो कि चारख वह पीच ची आप पी चीप ऑद पाचवा आता है है हमारा एसकल हलमेंटी जैसे बोलते हैं निमेटो हलमेंटी इस एक अधिया तो कि इसके ट्रिक बने किन और शेवाद च्टवा आता है हमारा अने लिड़ा अर्थमा वाला फाइलम चटवा है एन लिड़ा और साथ्वा है यह हमारा अर्थफ पोड़ा साथिवा क और ग्यारवा है हमारा फाइलम कॉरेट यह ग्यारव आपको याद करने है यह ग्यारव आपके सामने है उसकी ट्रिक क्या है पी-सी-सी-पी फिर एक्यूब एसके लेंटीज एनलीडा आर्थोपोड़ा और उसकी अबाद M-E-C PCCP A-Q Mac ठीक है ना आधिए देखते हैं फिर से एक बार इसको देखते हैं समझते हैं देखिए, यहां समझें पेटा, P, C, C, P, A cube means 3 times A, A cube, और फिल, Mac, तो students, आईए, इनको हम elaborate करते हैं, समझते हैं, P stands for Phylum Porifera, C stands for Phylum Seren Crater, Ordinary Area, C then further C stands for Phylum Tino4, match from your book, and next one is P stands for Phylum Platy Helminthes, then A cube, तो PCCP एक में आद कर लो, फिर A cube एक में आद कर लो, और Mac को एक में आद कर लो, 3 step में आप formula याद कर के, सारे के सारे 11 phylums को बिल्कुल आप अपने fingers पर आद कर सकते हैं, छेके ना, तो A cube में A stands for Escal Helminthes, then the second A stands for the Phylum Enneleda, and the last A stands for the phylum बताइए आर्थ्रोपोर्टा नौ आफ्टर देट इन मेख M stands for phylum mollusca, E stands for phylum echinodermata and C stands for phylum koreata जिदादा important 11 file ठीक है ना और फाइल में जिस्टा फ्रोटर्स दोवा वगरा भी है वह हमको नहीं पढ़ना है ठीक है तो आई होप यह फाइलम आपको याद हो गया होगा यह सेक्वेंस याद करिए पहले आप इस फाइलम के सेक्वेंस को याद करिए यह सेक्वेंस बहुत important है अब ठीक है न चली आए हम आगे यह स्पॉंजेस वाला पार्ट यादि पोरीफेरा वाला पार्ट इस स्टार्ट करते है क्लो इस को मैं लिखाने देता हूं यह जोड़ोग नहीं है आई है यह हम डिसकॉस करते हैं फाइलम पोरी फेरा पढ़तों पोरीफेरा का मदलब इंकी बाडी में पॉर्स हो। है ना। तो फाइलम पॉर्फरामीन पॉरॉस एंट है इनुट्वाइश को परि में। बता है इसको पॉर्धी फिर्टेरांस जोंते हैं. इन्हें क्या बोलते हैं पूर बीरिंग एनिमल्स इन्हें क्या बोलते हैं पूर बीरिंग एनिमल्स इन्हें क्या बोलते हैं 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 इस पॉंजेस हाते हैं mostly जो marine होते हैं आ फ्रेश वर्टर भी होते हैं बट mostlyusan जनरल फीचर्स की बात करते हैं some general features of the phylum porifera are discussed पहला है habitat habitat they are mostly marine and some are fresh water habitat है मोस्ली मरीन होते यह समदर में पाए जाते हैं और कuting यह हमारे फ्रेश वाले भी होते हैं समदर के अलावा जो तालाब है नदी लइंक्ष्म पाए सबस्क्राइब पो नोट मैं भाट करते हैं श्योंजिoda जो और भी जो पॉरी फेरंग मेंबर सें इनकी स्टीव हम क्या बोलते हैं पैराजोलोजी क्या है इस्टेडी ऑफ पॉरी फेरांस यह एक पैक्ट है आपने इसको याद कर लिए ठीक है ना इन में टिशू लेवल का ओर्गनेज़िशन नहीं पाया जाता है नहीं पाया जाता है समझ में आया में इन में टिशू लेवल का ओर्गनेज़िशन नहीं है क्योंकि सेज्ट लूजली पैक्ट होती है लूज एग्रिगेशन पाया जाता है क्लियर है ना चीक चलो सई यह देखिए स्पॉंज है यह एक वाटर में एक्वेटिक स्पॉंज है यह जो मरीन एन्व सब्सक्राइब करेंगे तो यह दौहाफ में डिवाइड हो गएक्वल नहीं होगा किया मैं इसे करेंगे तो होगा तुम आप सियांच चले टुम आप सियांच लिए बट इक नहीं आ रहे हैं एक नीचे एक ऊपर इना यह कहने में लिद तो पूरी फेरांस में सिमेट्री सब्सक्राइबर कि नहीं होती है यहां सिलिंडन facto आई है Soda technical forms कि बात करें जैसे कि हमारा सैकॉन होता इसमें discipline dual का इस सेमट्री से में सिलेंड कल में होगी सेंडिकल कंड 빠ई में सेंट करो इक क्रिक एज करो तो सेंद Guru बैट मूसस अपन्ससे वहो關係 रोओछा कि कि होते and have nosh fell हो गया a regular हो तो क्या symmetry ho नो सिमेट्री ओक्रेज्स वोel इनकी जो भाडी वॉल होती है इसमे आूटर डरमलले होती है जिसमे पिछने को दंबोलते है गिजो इनर गेस्ट्रल Penacocytes बोलते हैं Penacoderm contains flat cells called Penacocytes Next है the quinoderm consists of spherical cells quinoderm जो होती है वो spherical cells से बनी होती है with the collar from which a flagellum emerges out मैं आपको दिखाऊंगा अभी कुछ यह थो थोड़ा सा इस तरह से मैं आपको दिखाऊंगा इसे फ्लैजला निकला होता है तो कुछ इस फ्लैजला निकलता है यहां से यह फ्लैजला निकलता है और आप से क्यों गुद्ध है कि किसमें पाई जाती है तो आप बताएंगे किसमें पाई जाती है ठीक है न क्लियर है न इस फॉंजे चल्ड तो आगे देखिए अब हम बात करेंगे बॉड डॉर्डि ऑर्गनाजेशन जी बात करेंगे तो मने आपको बताया कि सेलूलर लेवल का बॉडे ऑर्गनाजेशन पाया जाता है इन मेंसेज जो होती है वह आल्मोस्ट इंडिपेंडेंट होती है that is cooperating very little with one another in the function आपस में बहुत ही कम कॉडिनेशन होती है जम लिएर की बात करेंगे तो मैंने बोला PCC P में PCC जो होते है वो डिपलोब्लास्टिक होते है इस ट्रिपलो प्लाइटोर में इस प्लोए उसके पहले सारे ड्रीप्लो इस और डप्लोब्लास्टिक से यानि प्लोब्लास्टिक होती है यानि जाय कोडी के बात है डिप्लोब्लास्टिक है तो बड़ी टैपि तो होगी नहीं कॉमन संस लगा मेजर्टो माइन सब्सक्राइब कहां पर होगी अप इनकी जो बड़ी टैपिन स्पेस होता हुआ उसे क्या बोलता है किसमांज उस्पांज से पैरा गेस्ट्रिक वाइबी इंपोर्टेट पॉइंट है विए तो स्पोंजस में इट ओपेंस टुद आउट साइड भाइदा टर्मिनल ओपनिंग कॉड्स को दो सिस्ट्ट होस होते हैं ना उन्हें बोलते हैं और जो टर्मिनल ऑपनिंग होती हैं इसे और श्कलम इंदर जाता है और ऑसकुलम यह च्कलम से बहार आता है यह आपको दिख रही होंगी आप पर कॉलर सेल को इनके स्क्रेटर्टन सिस्टम और कैना सिस्टम के बारे में डिसक्स करेंगे करते हैं और आज की क्लास को हमने काफी अच्छे से देखा और सब कुछ आराम से हो गया क्योंकि तब्याइद भी खराब थी तो कोई बात नहीं बहुत अच्छा रहा आज का सेशन धीमें बढ़ते हैं और काफी कुछ हमने डिसकस कर लिया नेक्स पर जल्दी मिलेंगे आपस और आगे पढ़ेंगे पूरे जोश की साथ थैंक्यू बच्चों जोड़े रहने के लिए आगे भी हमारे सब्सक्राइब और दूस्तों को भी जोड़े ताकि ज्यादा ज्यादा बेनिफिट वह उठासके थैंक्यू